Hello friends, helping mumma देख रहे सभी व्यूअर्स का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कोविड दिन ब दिन इंडिया में बढ़ता जा रहा है। कुछ लोग इसकी चपेट में आ ही रहे हैं, चाहे वो कितनी भी प्रिकॉशन बरत लें। अगर हम इससे थोड़ी और सावधानी बरतें तब हम इससे बच सकते हैं। हमसे कुछ लोगों ने क्वेश्चन किया कि आप अपनी वेजिटेबल और फ्रूट्स को कैसे वॉश करती हो, क्योंकि वो अच्छे से वॉश होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो अच्छे से वॉश नहीं होंगे तब उससे भी कोविड के जर्म्स हमारे अंदर जा सकते हैं। मैंने सोचा क्यों ना मैं आपके साथ अपना एक्सपीरियंस शेयर करूं कि मैंने क्या चीज़ इस्तेमाल की अपनी वेजिटेबल और फ्रूट को वॉश करने के लिए। हमने एक छोटा सा सर्वे किया जिसमें हमें पता चला कि कुछ लोग अपनी वेजिटेबल और फ्रूट्स को वॉश करने के लिए डिटर्जेंट वाटर या सोप वाटर का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो बिल्कुल भी सही तरीका नहीं है। क्योंकि आपको पता होगा कि फ्रूट्स और वेजिटेबल में छोटे छोटे पोर्स होते हैं, यानी कि छेद होते हैं। अगर आप डिटर्जेंट या सोप वाटर से उससे वॉश करते हो तब वो उन पोर्स में चला जाता है आपका डिटर्जेंट या सोप वाटर, और जब आप उसे खाते हो तब आपकी मुंह द्वारा वो पेट में चला जाएगा, जिससे आप कोविड से तो बच जाएंगे मगर आपको और प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे वॉमिटिंग, नोसिया, डायरिया, ऐसी कई अदर हेल्थ इशू आपको फेस करने पड़ सकते हैं अगर आप ऐसी सब्जी या फलों को वॉश कर रहे हो। इसीलिए इस तरीके को बिल्कुल मत अपनाएं, ये बिल्कुल भी सही नहीं है। एक जगह तो हमने ये भी पढ़ा कि एक लेडी ने दूसरी लेडी से पूछा कि आप सोप से क्यों वॉश करते हो वेजिटेबल, तब उसने बताया कि अगर हम सोप से नहा सकते हैं तो वेजिटेबल या फ्रूट वॉश करने में क्या बुराई है, जो हमें बिल्कुल भी सही नहीं लगा। तो हमने सोचा क्यों ना हम आपके साथ इस वीडियो में अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि हम अपनी वेजिटेबल और फ्रूट को कैसे वॉश करते हैं, क्या सही तरीका है उन्हें वॉश करने का जिससे आप कोविड से बच सकते हैं। तो ये है वेजी एंड fruit wash. ये लिक्विड होता है सब्जियों और फलों को धोने के लिए, जो बहुत ही अच्छा तरीका है, बिल्कुल हाइजीन है। इसका ना कोई कलर होता है ना इसकी कोई स्मेल होती है, जो बहुत ही अच्छा तरीका है वेजिटेबल को वॉश करने के लिए और बहुत ही ईजी है। अगर आप इससे वॉश करते हो अपनी वेजिटेबल और फ्रूट्स को तो मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि वो आपके लिए बिल्कुल भी हानिकारक नहीं है। ये बहुत अच्छा तरीका है, मैंने इसे यूज़ किया है तभी मैं आपके साथ इसे शेयर कर रही हूँ। मैंने इसे यूज़ किया और मुझे लगा कि ये मेरे लिए सेफ़ है, इसलिए मैं सोचा कि मैं अपना एक्सपीरियंस आपके साथ भी शेयर करूँ। इसमें बताया हुआ है कि ये बैक्टीरिया और वायरस को रिमूव करता है, यानी कि इसमें बैक्टीरिया और वायरस अगर आप इससे वॉश करेंगे वेजिटेबल तो उसमें बैक्टीरिया और वायरस नहीं रहते, वो रिमूव हो जाते हैं। ये मिट्टी को रिमूव कर देता है, जैसे आप पोटैटो लाते हो उस पर मिट्टी होती है, उससे साफ़ करने में भी ये हेल्प करता है।
ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा। ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, आपको अगर कोई और ब्रांड का मिले तब आप और ब्रांड का ले सकते हो। मुझे ये मिला, मुझे काफ़ी अच्छा लगा ये, इसलिए इसे मैंने यूज़ किया और काफ़ी सेफ भी लगा। इसमें पीछे बताया हुआ है कि इसमें no bleach, no soap, no parabens, no sulphate, no artificial colour, no perfume और नो अल्कोहल, ऐसा इसमें बिल्कुल कुछ भी नहीं है। और ये five hundred M L only ninety nine rupees का है और मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा। और वेजिटेबल को वॉश करने का सही तरीका क्या है इससे मैं वो भी आपको बता देती हूँ। आपको पहले रनिंग वाटर में वेजिटेबल को वॉश करना है। जब आप उसमें वॉश कर लें तब आपको एक टब में या एक बड़े बर्तन में पानी को भर लीजिए, उसमें इसके एक ढक्कन डाल दीजिए और उसमें अपनी वेजिटेबल को कुछ टाइम के लिए भिगो कर रख दीजिए, कम से कम एक मिनट के लिए। और फिर उस वेजिटेबल और फ्रूट को फिर रनिंग वाटर में वॉश कर लीजिए और फिर उसे अच्छे से सुखा कर अपनी फ्रिज में स्टोर कर लीजिए। ये बहुत ही सेफ तरीका है वेजिटेबल और फ्रूट्स को वॉश करने का। अगर आप इससे वॉश करते हो तो मैं ये कह सकती हूँ कि ये बहुत ही अच्छा तरीका है। इससे आपके सब्जियों पर जो जर्म्स होंगे वो रिमूव हो जाते हैं। अगर आप अपने वेजिटेबल या फ्रूट को वॉश करने के तरीके को थोड़ा अपग्रेड करेंगे तब आप इस प्रॉब्लम से बच सकेंगे। अगर ये थोड़ा सा महंगा ज़रूर है, मुझे पता है कुछ लोग एफर्ट नहीं कर सकते, अगर आप थोड़ी सी कोशिश कर कर इसे खरीद लेंगे तब आप इस कोविड से बच सकेंगे। क्योंकि अगर आपके घर का एक भी पर्सन इसके चपेट में आ गया तब आपकी वो रिज़ल्ट पूरी फैमिली को भुगतना पड़ सकता है। इसीलिए कोविड से बचना बहुत ज़रूरी है। अगर आप ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को अपने डेली रूटीन में शामिल करोगे तब आप इससे बच सकोगे। जैसे कि आप बहुत बताती हैं कि कोविड के लिए अपने मास्क लगा कर रखो, हैंड को वॉश करते रहो, बाहर से आओ तो कपड़ों को चेंज करो, ऐसी बहुत सी बातें बताते हैं। अगर आप कोविड के बारे में और जानकारी चाहते हैं, इससे बचाव के और तरीके चाहते हैं, तब आप मेरे चैनल पर जाकर इसका वीडियो देख सकते हो। आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक मिल जाएगा। अगर आप इससे अपनी वेजिटेबल और फ्रूट्स को वॉश करेंगे तब हम ये कह सकते हैं कि आपके बैक्टीरिया और जर्म्स जो वेजिटेबल पर होंगे वो इसके साथ ही वॉश आउट हो जाते हैं। इसीलिए सिर्फ पानी से वेजिटेबल को धोना काफ़ी नहीं है, आपको ऐसी चीज़ें इस्तेमाल करनी होंगी। जैसे कि मैंने बताया कि अगर आप डिटर्जेंट या सोप वाटर या किसी अदर ब्लीच एजेंट से वॉश करते हो अपनी वेजिटेबल तो उल्टा उसका आपको नुकसान हो सकता है। आप कोविड से बच जाओगे मगर और बीमारियों की चपेट में आ जाओगे। इसीलिए आपको पूरी सेफ्टी की ज़रूरत है। इस समय आपको अपनी हेल्थ के लिए पूरा ध्यान रखना है, क्योंकि अगर आप अपनी हेल्थ का ध्यान रखोगे तभी इससे बच सकोगे। अगर आपकी इम्यूनिटी थोड़ी सी भी वीक होगी किसी भी बीमारी के कारण तब आप को कोविड से कोई नहीं बचा सकता, फिर आप कोविड की चपेट में आ सकते हो। इसीलिए कोविड से बचने के लिए जो रूल बनाए गए हैं उसे ज़रूर फॉलो करते रहिए और इसे एक बार ज़रूर यूज़ कीजिए और हमें ज़रूर बताएं कि ये आपको कैसा लगा। आप इसे किसी भी ऑनलाइन वेबसाइट या अपने पास के स्टोर से इसे परचेज़ कर सकते हो। इसे खरीदना बहुत ही आसान है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इसका लिंक दे दूँगी, आप वहाँ से भी इसे परचेज़ कर सकते हो। और इससे अपनी वेजिटेबल को ज़रूर वॉश कीजिए और हमें अपना एक्सपीरियंस कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ कि आपको इससे वेजिटेबल को वॉश कर कर या फ्रूट्स को वॉश कर कर आपको कैसा लगा। अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि हमें भी आपका एक्सपीरियंस पता चल सके। तो और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया आपने तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल को क्लिक ज़रूर कीजिए। बेल को क्लिक करना बहुत ज़रूरी है, तभी आप मेरी वीडियो सबसे पहले देख सकोगे। और वीडियो को लाइक करना ना भूलें ताकि हमें मोटिवेशन मिले और हम आपके लिए ऐसी अच्छे अच्छे वीडियोस लाते रहें। और अपने सभी फ्रेंड्स को इसे ज़रूर शेयर कीजिए क्योंकि आपके सारे रिलेटिव तक ये वीडियो पहुंचना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस टाइम सबको इसकी बहुत ज़रूरत है अगर वो कोविड से बचना चाहते हैं। तो HELPING MUMMA channel के साथ ऐसे ही बने रहें। Thank you.